ऐसी कौन सी कौन सी चीज़ें हमें खानी चाहिए, ऐसी कौन सी कौन सी चीज़ें हमें लेनी चाहिए जिनकी हेल्प से हम बलगम को कम कर सकते हैं या एलर्जी जैसी समस्याओं को कम कर सकते हैं, फेफड़ों में इन्फेक्शन होता है उसे हम कम कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। पिछले वीडियो में हमने समझा था बलगम जिन मरीजों को बनता है उन मरीजों को क्या चीज़ें नहीं खाना चाहिए और बलगम होता क्या है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में हमने लिंक दिया हुआ है, वीडियो के कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन में हमने आपको लिंक दिया हुआ है, वहां से आप वीडियो को देख सकते हैं। हमने एक Playlist बनाया है, वहां पर भी आप वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं? आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे जो मरीज बलगम से ग्रसित हैं, जिनको बलगम बन रहा है या पिछले समय से जिनको क्रॉनिक प्रॉब्लम है, जिनको बलगम बनता है और उनको एलर्जी जैसी समस्याएं हैं, तो वो मरीज किन चीज़ों को खाने से बलगम को ठीक कर सकते हैं या फिर बलगम को कम कर सकते हैं। तो ऐसी कौन सी कौन सी चीज़ें हमें खानी चाहिए, ऐसी कौन सी कौन सी चीज़ें हमें लेनी चाहिए जिनकी हेल्प से हम बलगम को कम कर सकते हैं या एलर्जी जैसी समस्याओं को कम कर सकते हैं, फेफड़ों में इन्फेक्शन होता है उसे हम कम कर सकते हैं। कौन सी कौन सी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनसे हमें हेल्प मिलती है। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि बलगम बनने के कारण क्या होते हैं। पिछली वीडियो में मैं बता चुका हूं, लेकिन आज के वीडियो में थोड़ा सा आपको अवेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बलगम बनने के कारण क्या होते हैं। सबसे पहला कारण होता है ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, ट्यूबरकुलोसिस हो सकता है, लंग कैंसर हो सकता है। इसके अलावा और क्या हो सकता है, एलर्जीज हो सकती हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो सकता है, इसके अलावा सीओपीडी हो सकता है, इसके अलावा सिस्टिक फाइब्रोसिस हो सकता है, इसके अलावा कैंसर जैसी बीमारियां हो सकती हैं, इसके अलावा गले का इन्फेक्शन हो सकता है, इसके अलावा हमें साइनसाइटिस हो सकता है, इसके अलावा नोज की कोई बीमारी हो सकती है, नेजल पॉलिप हो सकता है, नेजल सेप्टा हो सकता है, डायबिटिक सेप्टा हो सकता है। इसके अलावा हमें कोई अन्य प्रकार की एलर्जी हो, जैसे कि किसी चीज़ से पर्टिकुलर एलर्जी होना, फॉर एग्जाम्पल धूल, मिट्टी, पोलेंस या एयर पॉल्यूटेंट्स जो होते हैं उनसे एलर्जी होना, या एबेस्टस से एलर्जी होना, या पेट्स से एलर्जी होना, पेट्स हेयर से एलर्जी होना, किसी फ्यूम से एलर्जी होना, या किसी खाने पीने की चीज़ से एलर्जी होना। कई ऐसे लोग होते हैं जिन्हें आ, कुछ खाने को दे दिया जाए और उससे उनको एलर्जी हो जाती है, उससे उनको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। अब जब आपको बलगम बनता है, जब आपको एलर्जी जैसी एलर्जी जैसी प्रॉब्लम्स होती है, तो आपको शरीर में कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं। कई सारे केमिकल्स रिलीज होते हैं और कई सारी सेल्स जो होती हैं वो इकट्ठी होकर के स्पुटम बनाती हैं। स्पुटम बनाने का मतलब जैसे कि जब हमारे शरीर में ये सारी चीज़ें जाएंगी जिनसे हम हाइपर या ओवर हाइपर सेंसिटिविटी है, तो ऐसी स्थिति में हमारे बॉडी के अंदर हिस्टामिन रिलीज होता है। जब हिस्टामिन रिलीज होता है तो उसे रोकने के लिए हमारे सेल्स आते हैं, डब्ल्यू बी सीज हैं या और भी कई सारे कई सारे सेल्स होते हैं, मोनोसिट्स है, लिम्फोसिट्स है, वेसोफिल्स है, ईसोनोफिल्स है। ये सारे सेल्स जब इकट्ठे होते हैं एक साथ में कम कम मात्रा में, तब जाकर के स्पुटम के अंदर ये सारी चीज़ें डेड सेल्स होते हैं, वाइट ब्लड सेल्स होते हैं, वो मिक्स हो जाते हैं, क्योंकि वो डेड सेल्स है, वो सेल्स मर चुके हैं, इसलिए वो वहाँ पर वहीं की वहीं रह गए और स्पुटम में जाकर मिक्स हो गए। तो जब भी हम स्पुटम की टेस्ट करवाते हैं, स्पुटम का कल्चर करवाते हैं, स्पुटम की कोई अदर जाँच करवाते हैं, तो हमें स्पुटम के अंदर ये काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। अब अगर बात करें कि ऐसी कौन सी चीज़ें हमें खानी चाहिए जिनकी हेल्प से हम अपनी समस्या को ठीक कर सकते हैं, तो सिंपल आपको तीन चार चीज़ें खानी है जिससे कि आप अपने बलगम की समस्या को ठीक कर सकते हैं। साथ में एक मेडिसिन भी समझेंगे जिसकी हेल्प से आप अपने बलगम की समस्या को ठीक कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ है जिंजर, यानी कि अदरक। अगर आप अदरक लेते हैं और अदरक की हेल्प से अगर आप इसे कम करना चाहते हैं बलगम को, तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, क्योंकि रिसर्च की अगर हम बात करें तो अदरक एंटीहिस्टामिनिक होता है और अगर बात करें ये हमारे शरीर के अंदर हमारे बलगम को कम करता है, तो एंटीहिस्टामिनिक है और इसके साथ में डिकंजेस्टेंट होता है। यानी कि डिकंजेस्टेंट का मतलब होता है जो बलगम चिपक रहा है, जो बलगम वहाँ पर स्टिकी हो रहा है, उस बलगम को वहाँ से छुटा करके उसे पतला करके बाहर निकालना, राइट। तो डिकंजेस्टेंट होता है और ये एंटीहिस्टामिनिक होता है। तो एंटीहिस्टामिनिक का मतलब जब हमारे शरीर में हिस्टामिन रिलीज होगा तो ये हिस्टामिन को रोके, रोकेगा, ठीक है। तो ये हो गया एंटीहिस्टामिनिक। और जब हमारे शरीर के अंदर, जब हमारे फेफड़ों के अंदर स्पेशली जब रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होता है, तब हमारे फेफड़ों का जो बलगम होता है वो जमने लगता है, इकट्ठा होने लगता है, चिपकने लगता है, तो उसे ये डिकंजेस्टेंट करता है, उसे ये वहाँ से निकालता है और बाहर फेंकता है, ठीक है। तो जिंजर का ये काम होता है, यानी अदरक का ये काम होता है, इसलिए अदरक लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप चाहें तो चाय के साथ, यानी टी के साथ आप अदरक ले सकते हैं, उसमें मिला करके आप कई बार, कई लोग, बुज़ुर्गों की अगर हम बात करें, आपने अगर सुना हो तो बुज़ुर्ग हमारे कहते हैं कि अदरक अगर किसी मरीज़ को कॉमन कफ कोल्ड होता है, बलगम होता है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होता है, फेफड़ों का इन्फेक्शन होता है, तो अदरक उसके लिए रामबाण है। क्यों है? क्योंकि वो उनको ये नहीं पता था कि ये एंटीहिस्टामिनिक है या डिकंजेस्टेंट है, लेकिन हमारे पास रिसर्च है इसलिए हम आपको बता रहे हैं कि ये एंटीहिस्टामिनिक है और डिकंजेस्टेंट है। तो ये हमारे जो बुजुर्ग बताते थे वो गलत नहीं बताते थे, उनका बताने का एक जो मकसद होता था वो बिल्कुल सही सटीक एक निशाना लगता था, राइट। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी होंगी। दूसरा, इसके साथ में हमें लेना चाहिए टर्मरिक। टर्मरिक क्या होता है? ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है। एंटी इन्फ्लेमेटरी यानी कि जो बलगम हमारे इकट्ठा हो रहा है और वहाँ पर जो स्वेलिंग हो रही है, जो इन्फ्लेमेशन हो रहा है, उसे ये कम करेगा। तो जब इन्फ्लेमेशन कम होगा, स्वेलिंग कम होगा, तो धीरे-धीरे हमें रिलीफ मिलेगा, दर्द में भी राहत मिलेगी, दर्द भी कम होगा और इन्फ्लेमेशन हो, कम होने की वजह से वहाँ पर जो म्यूकस की प्रॉब्लम आ रही है वो भी धीरे-धीरे कम होती चली जाएगी। ये थोड़ा गर्म होता है, राइट। इसके अलावा हमें और क्या लेना चाहिए और कौन सी कौन सी चीज़ें हमें और इसके साथ में खानी चाहिए जिससे कि हम अपनी बलगम को कम कर सकते हैं। इसके अलावा होता है गार्लिक। गार्लिक भी बहुत अच्छा होता है और ये हमारे लंग्स के लिए, स्पुटम के लिए, जुकाम खांसी के लिए बहुत स्पेसिफिक होता है, तो आप गार्लिक ले सकते हैं। इसके साथ में आप ले सकते हैं दोस्तों वार्म वाटर। वार्म वाटर से क्या होता है, वार्म वाटर का एक सबसे अच्छा बेनिफिट होता है कि ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा रखता है। दूसरा, ये हमारे फेफड़ों में जो जमा हुआ बलगम है, जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर जो जमा हुआ बलगम है, ये धीरे-धीरे उसे बाहर निकालता है और जुकाम खांसी को कम करता है। इसलिए वार्म वाटर भी हमें लेना चाहिए और हमारे गले के अंदर जो मुंह के अंदर इन्फेक्शन होता है उसे भी वार्म वाटर कम कर सकता है। तो इसलिए हमें वार्म वाटर लेना चाहिए। गार्लिक हम ले सकते हैं, जिंजर हम ले सकते हैं, टर्मरिक ले सकते हैं। तो इस तरीके से हम इजीली बहुत अच्छे तरीके से अपने बलगम को कम कर सकते हैं और बलगम बनने की जो प्रक्रिया होती है उसे भी कम कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो से आप बहुत कुछ सीखेंगे। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। इस तरह की रिसर्च बेस्ड और ऑथेंटिक वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day.